प्रेश दी बेल आइकन उन दे यूट्यूब एप एप एंड ने मिसन अपडेट फॉम टिकिराउंटी हलो गाईज टेक्टॉक्स के एक और फ्रेश एपिसोड में आपका बहुत बहुत सागत है आज हम बात करेंगे कि ऐसे करंसी के बारे में जो ना फिजिकली एक्जिस्ट करती है ना कोई गवर्निंग बॉडी से इसको बैक अप है फिर भी कैसी आप इसका अस्तेमाल करके चीजे खरीश सकते हैं या बेश सकते हैं या कैसे इसमें इन्वेस्ट करके आप मिलेनियर बन सकते हैं जी हाँ आज हम बात करेंगे बिटकोइंस के बारे में बिटकोइंस होते क्या हैं कैसे आप इन्हें कमा सकते हैं क्या यह लीगल है इन सारे सवालों का जवाब आपको इस वीडियो में मिल जाएगा तो देखते हैं इस वीडियो को आखरी तक क्योंकि आज इन सारे सवालों का जवाब आपको इस वीडियो में मिलेगा बिने किसी देरी करते हुए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं So let's get started Guys, last year के demonetization के बाद लोगों को फायदा हुआ हो, नुकसान हुआ हो, कुछ भी हुआ हो बट लोगों को एक बात तो समझ में आ गई है कि पैसे की value क्या होती है What I mean कि पैसे की actual value एक note नहीं होता है या कोई coin नहीं होता है उसकी actual value होती है, वो जो governing body या authority जो उसे control करते हैं, वो decide करते हैं For example, 500 रुपे note की value 500 रुपे तब तक है जब तक RBI या governing body ने उसकी value 500 decide की हुई है, तब तक ही उसकी value है For example, अब demonetization का ही case ले लिजे Till 8th of October जब तक श्री माने निये प्रदान मंत्री जी ने ये कहा कि आज मद्यरातरी से पुराने पास्सो और हजार के note बंद हो जाएंगे To what that actually mean कि उनकी physical value उन currencies की उन note की 500 रुपे और 1000 रुपे की अब कोई value नहीं रही ये market में मतलब आपके पास वो पैसे तो है वो currency है बड़ उनकी value zero हो गई है So यही हुआ तो इससे एक चीस्तों लोगों को I think समझ माई होगी कि real पैसा या value वो note नहीं होता उसके पीछे उस note की क्या value governing body ने decide की हुई है वो होती है So जब भी कोई नए note print किये जाते हैं तो government ये make sure करती है कि उतने value के assets government के पास हो ऐसा नहीं कि 500 के लाखों note चाप दो, हजार के लाखों note चाप दो और गरीब हों बाड़ दो ऐसा नहीं कर सकती government government के पास जितने note वो चाप रहे उनका assets होना चाहिए So ये तो थी currency की बात, अब मैं अगर ये कहूं कि ऐसी भी एक currency है जो physically exist नहीं करती, वो सिर्फ आपके storage device, computer, laptop, mobile में रहती है और उसका use करके आप online shopping कर सकते हैं आप बहुत सारी चीजे खरीज सकते हैं, बेश सकते हैं आप उसे ऐसा investment purpose के लिए भी use कर सकते हैं क्योंकि उसकी value बहुत ज़्यादा fluctuate करती है, उपर नीचे होते रहती है जी हाँ, आज हम बात करेंगे एक ऐसे ही cryptocurrency की जो बहुत ज़्यादा popular है which is bitcoins हाला कि bitcoins का किसी governing body से backup नहीं है या कोई authority से control नहीं करती बट फिर भी अभी तक ये legal है पूरी तरह से bitcoins कोई physical coins नहीं है, यह एक है digital currency जो stored रहती है long encoded form में और इसका इस्तेमाल करके आप internet से कुछ भी खरी दिया बेश सकते हैं वैसे मैं बता दू कि bitcoins का आज का जाला तरह use illegal कामों के लिए होता है जैसे की to ask for ransom, to hire hitmen, या internet पे drugs, smuggling, to buy online personal data of public और इन सारी चीजों के लिए actually मैं bitcoins बुरा नहीं है, बट क्योंकि यहाँ पे कोई governing authority नहीं है इसे track करने के लिए, so जात है लोग आज काल इसे illegal activities के लिए use करने लगे है अगर आप internet का use करते हैं तो आपने deep web, dark web का नाम सुना होगा कि कैसे वहाँ पे यह सारी illegal activities होती है bitcoins के base पे वहाँ पे कैसे hitmen hire किये जाते हैं, drugs की smuggling और यह सारी activities होती है वैसे deep web, dark web के बारे में मैं एक detail video आगे चलके जरूर बनाऊंगा अभी के लिए आप यह समझ लीजिए कि यह internet का वो space है जहाँ पे आम लोग आम तोर पे normal तरीके से नहीं पहुश सकते what I mean कि आप normal browser पे hit करके इन URLs पे इन websites पे नहीं जा सकते इनके लिए आपको tor browsers लगेंगे और इने कहते है onion urls और यह tor browser पे ही open होते हैं इसके अलावा deep web, dark web के content आप google search पे भी search नहीं कर सकते यह किसी भी search engine के नजर से दूर रहते हैं इनके कोई metadata traces, google track या कोई भी search engine track नहीं कर पाता so let's come back to bitcoins की bitcoins होते क्या है actually में bitcoins is world's first decentralized currency जिसे आप internet पर कहीं भी किसी को भी भेज सकते हैं directly और यहाँ पे बीच में कोई authority भी नहीं रहती to track the transactions so आपको कोई transaction charges भी नहीं लगेंगे अब समझते हैं कि भाई bitcoins का start कब हुआ और कैसे हुआ bitcoins एक cryptocurrency है and it's a digital payment system जिसका invent किया गया back in 2009 by a scientist name Satoshi Nakamoto so तभी से bitcoins काफी popular है online और पिछले कुछ समय से तो काफी stable भी है so चलिए अब समझते हैं कि bitcoins आप घर बैठे कैसे कमा सकते हैं और आखिर एक bitcoin की value इंडियन रुपी में कितनी होती है guys currently एक bitcoin की value है 2,80,106.75 to be precise और यह value काफी fluctuate करती रहती है क्योंकि जैसा कि मैंने पहले ही का कि कोई यहाँ पे centralized authority नहीं है इसकी value control करने के लिए so इसकी value बढ़ते जा रही है दिन प्रती दिन महीने दर महीने so जो लोग यहाँ पे bitcoins पे invest करते हैं वो actually में आपस में decide करते हैं और trade करते हैं और इसकी value दिन प्रती दिन बढ़ती जा रही है यहाँ पे एक bitcoin trader दूसरे bitcoin trader से directly contact कर सकता है और आपस में ही वो bitcoins का exchange कर सकते हैं कोई इसमें बीच की authority नहीं रहती है जैसे कि bank के case में होते हैं आपके transaction track किये जाते हैं तो आपका account freeze भी किया जा सकता है बट यहाँ पैसा कुछ भी नहीं है यही एक major reason है bitcoins के popular होने का online so guys आज की वीडियो में बस इतना ही था अगली वीडियो में मैं बात करूंगा bitcoins कैसे आप कमा सकते हैं bitcoins mining क्या होती है blockchain process क्या होता है जिसके जरीए bitcoin काम करता है इन सारे चीज़ों पर discuss करेंगे तब तक इस वीडियो को देखते रहिए like कीजिए comment कीजिए share कीजिए और अगर आप मेरे channel पर नए आगे हैं तब आप हुगा आप हुगा प्लकम आप हुगा आप हुगा गैं